नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaj Ki Khabar और मैं हूं आपके साथ नबीला उरूज। बॉलीवुड के दबंग एक्टर Salman Khan, जो अपनी एक्टिंग एंड डांसिंग स्किल्स और एक्सप्रेशन से लेकर बेबाक अंदाज में दिए गए तीखे रिप्लाईज के लिए फेमस हैं, उन्होंने अपने दोनों भाई अरबाज खान और सुहेल खान की शादी पर मजाकिया अंदाज में एक स्टेटमेंट दी है। उनकी इस स्टेटमेंट को सुनने के बाद ऐसा कहा जा सकता है कि अपनी इस बात के जरिए से Salman Khan ने तीनों के बीच ब्रदरली कनेक्शन को हाईलाइट किया है। Salman Khan इन दिनों अपनी फिल्म किसी का भाई किसी की जान के चलते लगातार news में छाए हुए हैं। इस फिल्म में उन्होंने एक्ट्रेस पूजा हेगड़े के साथ काम किया है और Salman Khan अपनी फिल्म किसी का भाई किसी की जान के प्रमोशन के लिए कपिल शर्मा के शो पर पहुंचे, जहां उन्होंने अपने दोनों भाइयों की शादी को लेकर कुछ ऐसा कहा। ये तो सभी जानते हैं कि Salman Khan बॉलीवुड के मोस्ट एलिजिबल बैचलर्स में से एक हैं और चाहे उनका हर एक फैन हो या बॉलीवुड इंडस्ट्री का एक एक शख्स हो, हर कोई उन्हें सेटल्ड देखने की ख्वाहिश जता चुका है। लेकिन Salman Khan है कि जिन्हें शादी ही नहीं करनी, जबकि उनके दोनों भाई अरबाज खान और सुहेल खान शादी के रिश्ते में बंधने के बाद जिंदगी के एक नए मोड़ पर आकर अपने अपने पार्टनर से अलग हो गए हैं। कपिल शर्मा के कॉमेडी शो में सलमान से पूछा गया कि किसी का भाई किसी की जान में तीनों भाई मिलकर आपको शादी के लिए मना रहे हैं। ये देखने के बाद अरबाज और सुहेल ने ये नहीं कहा कि हमारी तो कभी सुनते नहीं, उनकी क्यों सुनेंगे, या उन्होंने ये देखने के बाद आपको शादी करने के लिए नहीं कहा। इस सवाल पर Salman Khan ने बेहद मजेदार अंदाज में जवाब देते हुए कहा कि वास्तव में वे मेरी बात नहीं सुनते थे, लेकिन अब वे मेरी बात सुनते हैं। उनके इस जवाब को लेकर अंदाजा लगाया जा रहा है कि सलमान का इशारा अरबाज और सुहेल के फेल्ड मैरिज पर था। अरबाज खान ने बॉलीवुड डीवा मलाइका अरोड़ा से 1998 में शादी की थी। दोनों के कपल को पसंद भी खूब किया जाता था, लेकिन 18 साल के रिश्ते के बाद दोनों का Divorce हो गया। वहीं सोहेल खान और सीमा सजदे ने 1998 में शादी करते हुए एक दूसरे के साथ जिंदगी गुजारने का फैसला किया था, लेकिन इन दिनों इन दोनों ने तकरीबन 24 साल के लंबे वक्त बाद अलग होने का फैसला ले ही लिया। फिलहाल के लिए इतना ही। Entertainment जगत से जुड़ी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए AajKiKhabar।